दोस्तों, अगर आप अपने whatsapp me app lock लगाना चाहते हैं और आपके whatsapp me app lock नहीं लग रहा है, बार बार ट्राई करने पर भी ऐप लॉक इनेबल नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आप किस तरह से अपने whatsapp पर ऐप लॉक लगा सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि आप जानते होंगे, whatsapp की सेटिंग्स में प्राइवेसी ऑप्शन पर क्लिक करके हम अपने whatsapp me app lock लगा सकते हैं। इसके लिए ऐप लॉक ऑप्शन पर क्लिक करके हमें अनलॉक विद फिंगरप्रिंट ऑप्शन को इनेबल करना होता है। लेकिन इस तरह से अगर बायोमेट्रिक्स आर एंड सेटअप का मैसेज आपको दिखाई देता है और आपके whatsapp me app lock नहीं लग रहा है, तो इस कंडीशन में आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है और यहाँ पर फिंगरप्रिंट या फिर बायोमेट्रिक्स लिखकर आपको सर्च करना है, या फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन के अंदर आपको फिंगरप्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर नेक्स्ट इंटरफेस में आपको ऐड अ फिंगरप्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फिंगरप्रिंट ऐड करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको अपना फिंगरप्रिंट ऐड करना है। जिस तरह से आपको डेमो दिखाई देगा उसी तरह से आपको यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट एंटर करना है। जैसे आप अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर कंप्लीट ऐड कर देंगे, इस तरह से डन ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब गाइज, आपके फ़ोन में आपका फिंगरप्रिंट ऐड हो जाएगा। अब आप इजीली अपने whatsapp पर भी फिंगरप्रिंट लॉक को इनेबल कर सकते हैं। इसके लिए वापस आपको अपने whatsapp में आना है और ऐप लॉक सेटिंग के अंदर अनलॉक विद बायोमेट्रिक्स ऑप्शन को इनेबल करना है। इस ऑप्शन को इनेबल करते ही फिंगरप्रिंट लॉक को अनलॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, इसे आपको अनलॉक करना है। फिंगरप्रिंट लॉक को अनलॉक करते ही इस तरह से unlock with biometric option enable हो जाएगा, यानी कि आपके whatsapp पर ऐप लॉक इनेबल हो जाएगा। अब जब भी आप अपना whatsapp ओपन करेंगे, आपको अपने फिंगरप्रिंट से इसे अनलॉक करना होगा, तभी आपका whatsapp ओपन होगा। ऐसे में कोई अदर पर्सन आपका फ़ोन लेकर आपका whatsapp यूज़ नहीं कर पाएगा। whatsapp यूज़ करने के बाद जैसे आप अपने whatsapp को क्लोज़ करेंगे, आपके whatsapp पर इमीडिएटली फिंगरप्रिंट लॉक लग जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि whatsapp क्लोज़ करने के एक मिनट के बाद आपका whatsapp लॉक हो, तो यहाँ पर आफ्टर वन मिनट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आप आफ्टर थर्टी मिनट्स ऑप्शन को सिलेक्ट करके whatsapp क्लोज करने के तीस मिनट के बाद अपने whatsapp पर ऐप लॉक को इनेबल करवा सकते हैं। इसके अलावा show content in notifications option भी आपको यहाँ पर मिलेगा। ये ऑप्शन बाय डिफॉल्ट इनेबल रहता है, जिससे कि whatsapp लॉक होने की कंडीशन में अगर आपको कोई मैसेज भेजता है तो वो मैसेज नोटिफिकेशन पैनल में दिखाई देता है। अगर आप चाहते हैं कि लॉक्ड whatsapp की नोटिफिकेशन में सामने वाले का मैसेज दिखाई ना दे, तो यहाँ पर इस ऑप्शन को डिसेबल कर दीजिए। तो इस तरह से गाइस, अपने whatsapp में आप ऐप लॉक को इनेबल कर सकते हैं और कभी भी ऐप लॉक को यहाँ से डिसेबल भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।